Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने जो आपका द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध हुआ था उसके बारे में अच्छे से आपको बताया था। तो देखिएगा एग्जाम की दृष्टि से ये चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो जो प्रथम आंग्ल-मराठा युद्ध हुआ था उसमें अंग्रेज गवर्नर-जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्ज। और दूसरे में कौन था? वेलेजली। और तृतीय में कौन है? लार्ड हेस्टिंग्ज। ठीक है, तो ये जो आपका द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध हुआ था इसमें क्या होता है कि अंग्रेज जीत रहे होते हैं और फिर लास्ट में क्या होता है कि होलकर एक ऐसा मराठा सरदार होता है जो कि मतलब इनकी अंग्रेज़ों की प्रभुता स्वीकार नहीं करता है और उससे वेलेजली को लड़ाई करनी पड़ती है। और फिर लास्ट में क्या होता है कि वह वेलेजली है वह उससे हार जाता है और इससे ब्रिटिश सरकार है वह नाराज़ हो जाती है और जो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था पिट, उसने वेलेजली को मतलब वापस बुला लिया और उसकी कटु आलोचना की, जिसके कारण वेलेजली को त्यागपत्र देकर भारत से जाना पड़ा था। ठीक है, तो ये थी मतलब द्वितीय आंग्ल-मराठा युद्ध की मतलब एंडिंग। और अब आता है आपका तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध। तो देखिएगा जो तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध है यह मतलब लार्ड हेस्टिंग्स के समय में होता है। ठीक है, तो क्या होता है कि अगस्त 1805 में वेलेजली वह भारत से चला जाता है। उसके स्थान पर लॉर्ड कॉर्नवालिस को पुनः भारत भेजा जाता है। और पहले जो लॉर्ड कॉर्नवालिस भारत आया था वह सत्रह सौ छियासी ईस्वी में आया था। अब एक बार वह 1805 में फिर से भारत आता है, किंतु यहाँ आने के कुछ ही महीनों बाद गाजीपुर में गाजीपुर में उसकी मृत्यु हो गई थी। अतः जॉर्ज बार्लो को गवर्नर-जनरल नियुक्त किया गया। कॉर्नवालिस और जॉर्ज बार्लो दोनों ने देशी राज्यों के प्रति अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया। मतलब कि भाई जो देशी राज्य हैं उनमें वो किसी भी प्रकार की हस्तक्षेप की नीति नहीं अपनाएंगे और मराठों के प्रति उदारता की नीति उन लोगों ने अपनाई थी कि इन्होंने जॉर्ज बार्लो और कॉर्नवालिस ने। ठीक है, इसके कारण क्या होता है कि 22 नवंबर 1805 को सिंधिया से एक नई संधि की गई। इसके अनुसार उसे ग्वालियर व गोदह के दुर्ग और उसका जो उत्तरी चंबल का भूभाग है वो मतलब लौटा दिया गया सिंधिया को। कंपनी ने राजपूत राज्यों को अपने संरक्षण में लेने का विचार भी त्याग दिया। ठीक है, फल इसके फलस्वरूप राजपूत राज्यों पर पुनः मराठों का प्रभाव स्थापित हो गया। इसी प्रकार 7 जनवरी 1806 को होलकर के साथ भी संधि करके उसे उसके अधिकांश क्षेत्र लौटा दिए गए। उसके बाद 1807 ईस्वी में लॉर्ड मिंटो गवर्नर-जनरल बनके भारत आता है। ठीक है, और जो लॉर्ड मिंटो है इसने भी अहस्तक्षेप की नीति का अनुसरण किया, मतलब ये भी राजपूत हों चाहे मराठे हों, इनके बीच में टांग नहीं अड़ाना चाहता था। इन तीनों की नीतियों के फलस्वरूप मराठों ने अपनी शक्ति पुनः संगठित कर ली। अब मराठे हैं वो तो जाति ऐसी थी, वो साम्राज्यवादी थे और वो मतलब लड़ना भी अच्छे से जानते थे, तो अब उनको अपनी शक्ति संगठित करने का अवसर एक बार से फिर मिल, मिल गया। अब देखिए इधर जो पिंडारी थे इन्होंने भी आरंभ में मराठों के, ये जो पिंडारी थे ये आरंभ में तो मराठों के सहयोगी थे और अपनी स्वयं की शक्ति भी ये बढ़ा रहे थे। कौन? पिंडारी, ठीक है। ऐसी परिस्थितियों में 1813 में लार्ड हेस्टिंग्ज गवर्नर-जनरल बनकर भारत आता है, ठीक है। लार्ड हेस्टिंग्ज मराठा शक्ति को पूरी तरह से समाप्त करके राजपूत राज्यों पर ब्रिटिश संरक्षण स्थापित करना चाहता था। लार्ड हेस्टिंग्ज ने सबसे पहले पिंडारियों की शक्ति को नष्ट करने की योजना बनाई, क्योंकि उसे भय था कि कहीं पिंडारियों से युद्ध करने से पूर्व 27 मई 1816 को भोंसले के साथ तथा 5 नवंबर 1817 को सिंधियों के साथ समझौता किया। क्यों? क्योंकि भाई वह पिंडारियों से की शक्ति को भी नष्ट करना चाहता था। इस समझौते में उन्होंने पिंडारियों को कुचलने के लिए अंग्रेजों को समर्थन देने का वादा किया तथा सिंधिया ने चंबल नदी से दक्षिण पश्चिमी राज्यों पर से अपना प्रभुत्व हटा दिया था, मतलब पिंडारियों को एकदम से अलग कर दिया गया। अब देखिए आता है आपका, ये तो मतलब भूमिका थी थोड़ी सी, अब आता है तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध का प्रारंभ। तो देखिएगा बसीन की संधि द्वारा पेशवा अंग्रेजों की दीनता तो स्वीकार कर चुका था, और बसीन की संधि देखो हमने आपको पहले पढ़ाई है। बसीन की संधि कब होती है? 31 दिसंबर 1802 ईस्वी को होती है मराठों और अंग्रेजों के बीच में, और उसमें कई शर्तें ऐसी थी जो मतलब मराठों को अपनानी भी पड़ी थी, पेशवा को अपनानी पड़ी थी। लेकिन वह अब इस अधीनता से मुक्त होना चाहता था पेशवा, अब जो बसीन की संधि की शर्तें उनसे मुक्त होना चाहता था। इसके लिए पेशवा ने सिंधिया, होलकर और भोंसले से गुप्त रूप से बातचीत भी आरंभ कर दी। पेशवा ने अपनी सैनिक शक्ति को भी सुदृढ़ करने का प्रयत्न किया। इस समय पेशवा और गायकवाड़ के बीच खिराज के संबंध में झगड़ा चल रही चल रहा था। खिराज एक कर होता था तो वो मतलब लिया जाता था। और अब क्या हो रहा है कि भाई जो पेशवा और गायकवाड़ हैं इन दोनों के बीच में खिराज के संबंध में झगड़ा चल रहा था। अतः इस संबंध में बातचीत करने के लिए गायकवाड़ का एक मंत्री गंगाधर शास्त्री अंग्रेजों के संरक्षण में पुनः आया। पेशवा अंग्रेजों के विरुद्ध गायकवाड़ का सहयोग चाहता था, किंतु गंगाधर अंग्रेजों का घनिष्ठ मित्र था, अतः उसने पेशवा से सहयोग करने से इनकार कर दिया। अब देखिएगा फूट तो हमारे भारतीयों में ही थी, इसीलिए तो जो दूसरी दूसरे जो लोग हैं, विदेशी जो हैं, आके यहाँ पर इतने सालों तक वो अपना राज कर पाए।
अब क्या होता है कि ऐसी स्थिति में पेशवा के एक विश्वसनीय मंत्री त्र्यंबक जी ने धोखे से गंगाधर शास्त्री की हत्या करवा दी। पूना दरबार में ब्रिटिश रेजिडेंट एल्फिन्स्टन की त्र्यंबक जी से व्यक्तिगत शत्रुता थी, अतः रेजिडेंट ने पेशवा से मांग की कि त्र्यंबक जी को बंदी बनाकर उसे अंग्रेजों के सुपुर्द कर दिया जाए। ठीक है, पेशवा ने बड़ी हिचकिचाहट के साथ 11 सितंबर 1815 को त्र्यंबक जी को अंग्रेजों के हवाले कर दिया। त्र्यंबक जी को बंदी बनाकर थाना भेज दिया गया, किंतु एक वर्ष बाद त्र्यंबक जी थाना से भागने में सफल हो गया। इस पर एल्फिन्स्टन पेशवा पर आरोप लगाया कि उसने त्र्यंबक जी को भगाने में सहायता दी है। ठीक है, एल्फिन्स्टन ने पेशवा की शक्ति को सीमित करने के उद्देश्य से पेशवा पर एक नई संधि करने हेतु दबाव डाला और उसे धमकी दी कि यदि वह नई संधि करने पर सहमत नहीं होगा तो उसे पेशवा की मनसब से हटा दिया जाएगा। अतः भयभीत होकर 13 जून 1817 को पेशवा ने अंग्रेजों से एक नई संधि की और यह संधि थी पूना की संधि। इस संधि के अंतर्गत पेशवा ने मराठा संघ के अध्यक्ष पद को त्याग दिया। सहायक सेना के खर्च के लिए 33 लाख रुपए वार्षिक आय के भूभाग उसे अंग्रेजों को सौंपने पड़े और नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित अपने राज्य के सभी भूभाग उसे अंग्रेजों को सौंपने का वादा किया उसने। और जब तक त्र्यंबक जी को अंग्रेजों के सुपुर्द न कर दिया जाए उस समय तक त्र्यंबक जी के परिवार को अंग्रेजों के पास बंधक के रूप में रखना स्वीकार किया। पेशवा के बिना अंग्रेजों की अनुमति के किसी अन्य राज्य से पत्र व्यवहार करने पत्र व्यवहार न करने का वादा किया। सभी मराठा सरदार अंग्रेजों से अपमानजनक संधियां कर चुके थे, किंतु उन्होंने ये संधियां व्यवस्था के कारण की थी, ठीक है ना, और वे उनसे मुक्त भी होना चाहते थे। पेशवा भी पूना की संधि के अपमान की आग में जल रहा था। अतः जिस दिन सिंधिया ने अंग्रेजों के साथ संधि की उसी दिन पेशवा ने पूना में स्थित ब्रिटिश रेजिडेंसी पर आक्रमण कर दिया। एल्फिन्स्टन किसी प्रकार जान बचाकर वहां से भागा और पूना से चार मील दूर किरकी नामक स्थान पर ब्रिटिश सैनिक छावनी में शरण ली। पेशवा की सेना ने किरकी पर धावा बोल दिया, किंतु पेशवा पराजित हुआ तथा वह सतारा की ओर भाग गया। नवंबर 1817 ईस्वी में पूना पर अंग्रेजों का अधिकार हो, जा, हो जाता है। पेशवा द्वारा युद्ध आरंभ कर दिए जाने पर कुछ मराठा सरदारों ने भी युद्ध करने का निश्चय किया। नवंबर 1817 में अप्पा साहब भोंसले ने नागपुर के पास सीताबंदी नामक स्थान पर अंग्रेजों से युद्ध किया, किंतु वह पराजित हुआ। उसके बाद दिसंबर 1817 में नागपुर के युद्ध में वह पुनः पराजित हुआ और भागकर पंजाब चला गया। पंजाब से भागकर वह शरण के लिए जोधपुर आया। जोधपुर के राजा मान सिंह ने, जो स्वयं अंग्रेजों का विरोधी था, अप्पा साहब को शरण दी और 1840 में अप्पा साहब की जोधपुर में मृत्यु हो गई।
इसी प्रकार होलकर की सेना वह अंग्रेजों के बीच 21 दिसंबर 1817 को महिदपुर के मैदान में भीषण युद्ध होता है। युद्ध में होलकर की सेना पराजित हुई और जनवरी 1818 में दोनों के बीच मंदसौर की संधि हो गई। इस संधि के अनुसार होलकर ने सहायक संधि स्वीकार कर ली। राजपूत राज्यों से अपने अधिकार त्याग दिए तथा बूंदी की पहाड़ियों व उसके उत्तर के सभी प्रदेश कंपनी को हस्तांतरित कर दिए। इस प्रकार होलकर भी कंपनी के अधीनता में आ गया था। अब अंग्रेजों ने पेशवा की ओर ध्यान दिया। अंग्रेजों ने पेशवा के विरुद्ध एक सेना भेजी। जनवरी 1818 में कोरगांव के युद्ध में तथा अंत में फरवरी 1818 में अस्टी के युद्ध में पेशवा बुरी तरह से पराजित हुआ। अतः मई 1818 में उसने अंग्रेजों के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। अंग्रेजों ने पेशवा के पद को समाप्त कर पेशवा को आठ लाख रुपए वार्षिक पेंशन देकर कानपुर के पास बिठूर भेज दिया। पेशवा का राज्य ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। सतारा का छोटा सा राज्य शिवाजी के वंशज प्रताप सिंह को दे दिया गया। पेशवा के मंत्री त्र्यंबकजी को आजीवन कारावास की सजा देकर चुनार के किले में भेज दिया गया। इस प्रकार लार्ड हेस्टिंग्स ने मराठा शक्ति को नष्ट करने में सफलता प्राप्त की थी। और इसके बाद मतलब ये यहाँ तक आपका था तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध। तो आ, आ, मतलब तृतीय आंग्ल-मराठा युद्ध का यदि अपन महत्व जानना चाहें तो हम यही कह सकते हैं कि ये जो मराठों का ये अंतिम राष्ट्रीय युद्ध था और इस युद्ध ने मराठा शक्ति का सूर्य सदा के लिए अस्त कर दिया। एक एक करके सभी मराठा सरदार थे, उन्होंने अंग्रेजों के सामने घुटने टेक दिए और इस प्रकार मराठा संघ वह ध्वस्त हो गया। भारत में अंग्रेजों की एकमात्र प्रतिद्वंद्वी शक्ति समाप्त हो गई। अब मतलब ये जो आपके मुगल थे, इनके पतन के बाद मराठे ही एक ऐसी शक्ति थी जो अंग्रेज़ों का सामना कर सकती थी और इनको भी मतलब अंग्रेज़ों ने बुरी तरह से हरा दिया था। मराठों की इस पराजय के परिणामस्वरूप पेशवा, होलकर, सिंधिया, भोसले जो प्रमुख मराठा सरदार थे, इन्होंने अपने राज्यों के अधिकांश भूभाग खो खो दिए। राजपूत राज्यों से मराठों का प्रभुत्व समाप्त हो गया और राजपूत राज्य मराठों के प्रभुत्व से निकलकर अंग्रेजों के प्रभुत्व में चले गए। ठीक है, तो आ, मतलब इस युद्ध के बाद अब जो कंपनी है, इस युद्ध के बाद कंपनी भारत की सार्वभौम सत्ता बन गई थी। ठीक है, कंपनी मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो अब देखिएगा, वैसे तो यहाँ पर मतलब आपका आंग्ल मराठा संघर्ष वह समाप्त हो जाता है और मतलब अंग्रेज़ों का राज है वह यहीं से स्टार्ट होता है भारत में। और आगे के वीडियो में हम आपको अंग्रेज़ों की जो मतलब हार है, सॉरी मराठों की जो हार है वो कैसे हुई, इन सब बातों के बारे में हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।